ये सत्ता विमर्श का यूट्यूब चैनल है। अब आप किरण राय से नौ बजे नौ खबर सुनिए। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से कहा है कि वो one nation one ration card योजना अपनाने की संभावना पर विचार करे ताकि Coronavirus महामारी की वजह से देश में लागू लॉकडाउन के दौरान पलायन करने वाले कामगारों और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लोगों को रियायती दर पर खाद्यान्न मिल सके। एक याचिकाकर्ता के अनुरोध पर शीर्ष अदालत ने ये निर्देश जारी किया है। आंखों से अदाकारी में माहिर और मकबूल Irfan Khan हमारे बीच नहीं रहे। कैंसर और आंतों के इन्फेक्शन से जूझ रहे तिरपन साल के इरफान ने मुंबई के अस्पताल में अंतिम सांस ली। चार दिन पहले जयपुर में उनकी मां का इंतकाल हो गया था। फिल्म हैदर का डायलॉग हमेशा इरफान की याद दिलाता रहेगा, आप जिस्म हैं तो मैं रूह, आप फानी तो मैं लाफानी। भारत में कोरोना संक्रमण से मौत का आंकड़ा एक हजार के पार कर गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक देश में इकतीस हजार तीन सौ बत्तीस संक्रमित हैं। वैश्विक आंकड़ों पर गौर करें तो दो सौ दस देशों में फैले Coronavirus से अब तक इकतीस लाख उनतालीस हजार पाँच सौ तेईस लोग संक्रमित हैं और दो लाख अठारह हजार चौबीस लोगों की मौत हो चुकी है। कोरोना से भारी जंग के बीच अब केरल सरकार ने अपने कर्मचारियों का वेतन कटौती का फैसला लिया है। हाईकोर्ट द्वारा केरल सरकार के अपने कर्मचारियों के वेतन कटौती आदेश पर रोक लगाने के बाद राज्य के वित्त मंत्री टीएम थॉमस इसाक ने पत्रकारों को बताया कि अध्यादेश के तहत इस आपात स्थिति में सरकार कर्मियों का पच्चीस प्रतिशत वेतन काटेगी। हाल ही में Coronavirus को हराकर लौटे ब्रिटेन के प्रधानमंत्री Boris Johnson पिता बन गए हैं। पचपन साल के जॉनसन की बत्तीस वर्षीय मंगेतर कैरी साइमंस ने बुधवार को लंदन के एक अस्पताल में बेटे को जन्म दिया। जॉनसन साइमंस की इस जोड़ी ने फरवरी के अंत में अपनी सगाई की घोषणा की थी। अंतरिक्ष से निकला एस्टेरॉयड उन्नीस सौ अंठानवे ओ आर टू बिना किसी हलचल के धरती के बगल से गुजर गया। इससे पृथ्वी को कोई खतरा नहीं था क्योंकि ये धरती से करीब तिरसठ लाख किलोमीटर दूर से गुजरा है। ग्यारह साल बाद ये फिर से गुजरेगा, लेकिन उसकी दूरी धरती से एक दशमलव नौ शून्य करोड़ किलोमीटर होगी। लेकिन दो हज़ार उनासी में ये धरती से सिर्फ सत्रह दशमलव सात तीन लाख किलोमीटर दूरी से गुजरेगा।
कोरोना महासंकट से उपजे कंप्लीट लॉकडाउन में लोगों की आर्थिक स्थिति लगातार खराब होती जा रही है। लॉकडाउन में 8 लाख से अधिक कर्मचारी अपने पीएफ फंड से 3,243 करोड़ रुपए निकाल चुके हैं। ईपीएफओ ने 28 मार्च को अंशधारक कर्मचारियों को लॉकडाउन के कारण कठिनाइयों से निपटने के लिए आंशिक निकासी की अनुमति दी थी। आईटी और बीपीओ कंपनी के कर्मचारियों के लिए घर से काम करने की छूट को 31 जुलाई तक बढ़ा दिया गया है। वर्क फ्रॉम होम की मौजूदा समय सीमा 30 अप्रैल को खत्म हो रही थी। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद की अध्यक्षता में हुई प्रदेश सरकारों के मंत्रियों के साथ बैठक में समय सीमा बढ़ाने को मंजूरी दी गई। कोरोना संकट के बीच व्हाइट हाउस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ट्विटर पर फॉलो करने के कुछ ही दिन बाद अनफॉलो कर दिया है। भारत ने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन दवाई देकर अमेरिका की मदद की थी। इसी के कुछ दिन बाद व्हाइट हाउस ने 10 अप्रैल को पीएम मोदी और भारत के 5 ट्विटर हैंडल्स को फॉलो करना शुरू किया था। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते और सुनते रहिए सत्ता विमर्श।